अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ चिकन आलू दम बिरयानी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही इजी सी रेसिपी है। आप इसे ट्राई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आगे वीडियो में देखते हैं ये चिकन बिरयानी कैसे बनती है। यहाँ मैंने चिकन लिया है टू के जी, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें ginger and garlic paste add करेंगे टू टेबल स्पून। हल्दी पाउडर ऐड करें, हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे वन टीस्पून, रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे थ्री टू फोर टीस्पून। और यहाँ मैंने बिरयानी मसाला पाउडर ऐड किया वन टीस्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून ऐड कर दें। लाइम जूस ऐड करेंगे एक से दो नींबू का रस निकाल लें और ऐड कर दें, सीड्स रिमूव कर लें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर ऐड किया है, ये ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहें तो ऐड कर दें। इससे काफ़ी ज़्यादा कलरफुल बिरयानी बनेगी आपकी। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही ऐड कर देंगे वन कप, एक से दो हरी मिर्च ऐड कर दें। हरा धनिया और पुदीना कटा हुआ वॉश किया हुआ ऐड कर देंगे। चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये सभी पाउडर मसाले, दही और सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। यहाँ देखिए चिकन में अच्छे से सभी पाउडर मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसे मैरिनेट कर लेंगे वन आवर के लिए। कवर कर दें और ढककर रख देंगे एक साइड। यहाँ मैंने ऑयल हीट कर लिया है, कढ़ाई को गर्म कर लें, गैस के फ्लेम को ऑन कर लें, कढ़ाई को गर्म कर लें, ऑयल हीट कर लेंगे वन टेबल स्पून। अब हम इसमें कटी हुई प्याज शामिल कर देंगे जो कि वन मीडियम साइज़ है। एक तेज पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे एक से दो, और इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे। लाइट ब्राउन फ्राई करना है हमें। गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो कर दें। लो फ्लेम पे हम इसे लगातार चम्मच चलाते हुए घुमाते हुए इसे ब्राउन कर लेंगे। अब हम इसमें कटे हुए आलू ऐड कर देंगे वॉश किए हुए। तीन से चार आलू ले लें और इसे अच्छे से कट कर लें और वॉश कर लें और फिर ऐड कर दें। इसे भी अच्छे से फ्राई करेंगे। और थोड़ा सा मैंने ऑरेंज फूड कलर ऐड किया है, इससे काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा कलर आ जाएगा आलूओं का। क्योंकि ये आलू बिरयानी है तो हम आलू ज़रूर ऐड करेंगे, इससे काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है ये चिकन आलू बिरयानी। अब एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत आसान सी रेसिपी है और बहुत ही जल्द बन जाती है। यहाँ मैंने आलू को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें कटे हुए टमाटर शामिल कर देंगे जो कि दो से तीन है। दो से तीन टमाटर को मैंने कट कर लिया और फिर ऐड कर दिया और इसे अच्छे से सॉफ्ट होने देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए भुनाई कर लेंगे। यहाँ देखिए आलू भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, टमाटर भी सॉफ्ट होने लगे हैं। अब हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड करेंगे।
ध्यान से ऐड करते हुए इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, भुनाई कर लेंगे दो से चार मिनट के लिए। चिकन अच्छे से भून चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें फ्राइड अनियंस को क्रश करके ऐड करेंगे और मिक्स करके एक साइड रख देंगे, गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। ग्रेवी तैयार है। यहाँ मैंने एक पतीले में पानी ऐड किया था दो लीटर और साथ में खड़े मसाले, हरा धनिया, पुदीना भी ऐड किया है। इसे अच्छे से बॉयल आने देंगे एक से दो। यहाँ बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें बासमती राइस यूज़ कर सकते हैं या मैंने नॉर्मल राइस ऐड किया है। इसे सेवेंटी परसेंट कुक कर लेंगे। यहाँ चिकन की यखनी ऐड कर देंगे एक पतीले में, लेयर लगा लेंगे और फिर राइस की लगाएंगे। राइस को मैंने सेवेंटी परसेंट कुक कर लिया था और छान लिया था, वो ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से अरेंज कर लेंगे। अब हम इसमें अब हम इसमें प्याज जिसमें तला था वो ऑयल ऐड कर देंगे और फ्राइड अनियंस ऐड करेंगे। हरा धनिया पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर ऐड किया है, इसे काफ़ी ज़्यादा ही कलर। अब हम इसमें ऑरेंज फूड कलर ऐड करेंगे और इसे ढककर दम लगा लेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। बीस मिनट हो चुके हैं। अब हम देख सकते हैं बिरयानी अच्छे से दम हो चुकी है। लीजिए बनकर तैयार है चिकन आलू दम बिरयानी। बहुत ही मज़ेदार सी बनती है और आप इसे दही के रायते के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े की बनती है और रेसिपी भी बिल्कुल आसान सी। आई होप आपको ये चिकन आलू दम बिरयानी की रेसिपी पसंद आए। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।